नमस्कार सभी को। जैसे कि सभी, आप सभी लोग जानते हैं कि मेरा channel L M T V India सत्ताईस तारीख को हैक हो चुका है और आप सभी जानते हैं कि किसी चैनल को खड़ा करना और उसमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है और काफ़ी ज़्यादा समय लगता है। मेरे इस चैनल को 28 अगस्त को एक साल होने वाला था और मेरे करीब बारह तेरह सौ उसमें सब्सक्राइबर हो गए थे। अभी मोनोटाइज तो हुआ नहीं है, बट ये है कि अब मतलब जो मेहनत की थी पूरे साल में, अब उसका रिज़ल्ट आने वाला था, मोनोटाइज भी होने वाला था। तो 27 तारीख को अचानक से जो है पता चला कि मेरा चैनल हैक हो गया। तो हैकर ने जो भी है, हमारा जो पासवर्ड था उसका आईडी का, उसको चेंज कर दिया और वो ईमेल आईडी, उसने अपनी ईमेल आईडी डाल दी इसमें और पूरा मतलब उसके पास कंट्रोल चला गया। अभी हमारे पास जो कंट्रोल है वो सिर्फ इतना है कि हमारे पास हम उसमें वीडियो डाल सकते हैं, वीडियो डिलीट कर सकते हैं, इस तरीके का कंट्रोल है। बाकी पूरा वो चैनल का मालिक है अभी। और वो जो है रसिया का है जिसने चैनल को हमारे को हैक किया है। और हमने जो काफ़ी कोशिश की थी कि हमारा ये रिकवरी हो जाए। मेरे बेटे हैं दो, उन्होंने काफ़ी कोशिश की थी और यूट्यूब से कुछ कनेक्शन करने की कोशिश की, पर कुछ भी ऐसा ना तो कोई ईमेल मिला ना कोई किसी तरह का कोई कांटेक्ट वगैरह मिला नहीं है। तो हमने इसकी सेफ्टी सिक्योरिटी का एक लीगली कानूनी रूप देखने के लिए हमने इसको साइबर क्राइम पोर्टल पर इसकी कंप्लेंट कर दी है सत्ताईस तारीख को। तो उसके बाद अट्ठाईस तारीख को जो है उन्होंने हमारी जो कंप्लेंट है उसको एक्सेप्ट कर लिया है। और अभी उनतीस तारीख को उसने जो हमारी मेहनत पे जो पानी फेर रहा है, जिसने वो भिखारी है क्या है, कैसे करेक्टर है वो, कैसा चरित्र है उसका, नालायक इंसान जो दूसरे की मेहनत को जो है उस पर डाका डाल रहा है और मतलब डाका डाल ही लिया है। आज उसने तीन वीडियो डाली थी, तो वो वीडियो फिर हम लोगों ने उनको जो है डिलीट कर दिया। और वो मतलब इतना शातिर है कि वो गेम वाली वीडियो डाल रहा है। तो गेम वाली वीडियो जो है उसमें ऐसा लगता है कि कुछ इस तरह के कंटेंट होते हैं कि वो जल्दी हैक हो जाती हैं, ऐसा कुछ मेरे को प्रतीत हो रहा है। तो हमने फिर, और मेरी जो वीडियो थी उसने उनको प्राइवेट कर दिया है। और हमने फिर इसमें क्या किया है कि जब किसी तरह से हमें कोई वो लग ही नहीं रहा कि हमारे रिकवर हो सकता है, तो हमने अपनी वीडियो उसमें से डिलीट कर दी हैं। और उसने मेरे जो प्रोफाइल है उसको भी चेंज कर दिया, मेरी फ़ोटो की जगह किसी और की फ़ोटो लगा दी थी इसने।
तो इस तरीके से उसने हम इसको पूरा जो है हैक करके रखा हुआ है। तो मेरी जो एक साल की जो मेहनत है, उस पर इसने जो है पूरा पानी फेर दिया है। तो मेरा सभी से अनुरोध है कि जैसा मेरे साथ हुआ है, ऐसा और लोगों के साथ ना हो तो उसके लिए सभी जो है अपने जो चैनल है, उनको जो है सुरक्षा, सुरक्षित कर लें। क्योंकि हमें नहीं पता कि हमारे जो चैनल है उसके ऊपर कितने लोग जो है, क्योंकि ये चैनल ऐसे हैं पूरे वर्ल्ड वाइड दिखते हैं। तो कितने जो है हमारे गिद्ध वाली नज़र हमारे चैनल के ऊपर जो है, कुछ नालायक लोगों ने रखी हुई है। तो उस सब के करने के लिए इसकी जो है सुरक्षा होनी चाहिए और इसकी जो सेफ्टी सिक्योरिटी के लिए जो है सबसे पहले जो है इसका जो अकाउंट होता है, गूगल का अकाउंट होता है, उसका वेरिफिकेशन कर लें। और उसके वेरिफिकेशन के लिए जो है मैनेज योर गूगल अकाउंट होता है उसमें, उसको उसमें जाएँ और उसके बाद प्रोफाइल होगा और प्रोफाइल के नीचे उसमें लिखा होगा ऑन या ऑफ, और यदि वो ऑफ है तो उसको ऑन कर लें, तो उसके उससे जो है उसका वेरिफिकेशन हो जाएगा। और दूसरा जो है उसके लिए एक बैकअप कोड होता है, उसके बाद बैकअप कोड का ऑप्शन आ जाएगा, तो बैकअप कोड को जो है उसको भी जो है एक्टिवेट करें। और जब बैकअप कोड आप उसको एक्टिवेट करोगे तो गूगल से ऑटोमेटिकली उसमें से बैकअप कोड जो है कोड वो जनरेट होगा। तो इस तरीके से ये दो चीज़ें, टू स्टेप वेरिफिकेशन और ये बैकअप कोड आठ डिजिट का होता है, आठ डिजिट। तो उसके होने के बाद जो आपका जो चैनल है वो सुरक्षित हो जाएगा, सिक्योर हो जाएगा। तो आगे की जो भी इसमें कुछ भी और जो प्रोग्रेस होती है वो मैं आप लोगों को फिर जो है किसी और वीडियो में बताऊंगा। तो मेरा सभी से आग्रह अनुरोध ये है कि हम लोग जिस कितना दिन रात मेहनत करके अपने चैनल बनाते हैं, इतनी जो है उसमें टाइम लगाते हैं और इतनी जो चीज़ें हम करते हैं, सालों लग जाते हैं इसको करने में। और कुछ जो है हरामखोर लोग जो बैठे हुए हैं, चोर डाकू, तो उनसे हम इसको सुरक्षित रखें। और अभी आगे का जो भी कुछ भी मेरे पास नया आ, कोई अब अपडेशन आएगा तो मैं आपको बताऊंगा। और अब मैं सोच रहा हूँ कि मैं कोई और दूसरा चैनल बनाऊंगा तो उसके बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगा। अभी तो बहरहाल ये है कि थोड़ा सा मैं टेंशन में हूँ कि एक महीने की मेहनत पे मेरी पे पूरी तरीके से इसने पानी फेर दिया है।
तो अब जो है उसका जो भी मैं नाम रखूँगा या जो भी होगा, मैं मेरी मिसेज का जो चैनल है जिसमें मैं डाल रहा हूँ सुनीता किचन विद ब्लॉग्स है, उसमें जो उसका जो भी है डिटेल दे दूँगा। तो आप लोगों का मेरे को सहयोग चाहिए होगा और सभी से फिर मैं अनुरोध कर रहा हूँ कि सभी अपने चैनल को सुरक्षित कर लें, क्योंकि हमारे ऊपर बड़े सारे गिद्धों की नज़र है कि हम लोगों पे कब वो झपट्टा मार लें, ठीक है। और आगे की जो भी अपडेशन होगी मैं बताऊंगा। नमस्कार।